पूर्दी कि आज मैं जहां पर बैठा हूं डाक्टर ये जो रोड़ा जी हैं जहां पर ये प्रैक्किस कर रहे हैं 91 से और जो अबदुल्ला पुर बस्ती है उसके आस पास का जितना भी लाका है उसमें जे सेवा अपनिकत दे रहे हैं सुँआ से साम तक इनके पास पेशंट रहांते हैं लेकिनों क्रोणा पैंडेमिक के कारण अब प्री कोशन ले रहे हैं अमने जो घर पे ही परेज और है या दोई युदुंधries लेक्न को जगलां चाहिए। णिजुके में कोई निया क्रोणा भी प्यादा हो चुका हें लेकिन जहां पर डाक्टर रोड़ा जी जो है कि स्माज शेवर की वी है और जगा जगा जे रogaप बी लगाते हैं वहां पर अपनी सेवा भी देते हैं तो उड़ाड़ सभी पूछ साफ से बच्छों के बारे बज्डरूर लोग लोग एक दातों के पारे और को प्छाई कैसे हुए उनको क्या दिया र्खना चाहिए और पंडिंग मिड्ट जो लोग हैं उनको क्या ध्यान रखना चाहिए इसके बारे हम पूछेंगे तो यह थोड़ा से मैं भी उतार रहा हूं तो डाक्टर साथ से में मैं उसको उतार दो मेरे पूछे आप उतार दो और देखें यह कुरूना जो है नाइन महिने से नो महिने से हमारी हिंदुस्तान में बैठा है लेकिन जैसा हम पढ़ते हैं कि कुरूना धिरी धिरे करके जा रहा है चोलो डाक्टर साथ मेरे साथ अर्जेस और रोड़ा जी इनोंने क्या प्रीकोशन लिया इनोंने क्या किया क्रोना पैंडेमिक में और कैसे पेसेंट को चेक किया और मैं दो-चार सवाल और ही पुछ हूँ है डाक्टर साथ से पहले क्रोना के बारे बताई कि आपके जो काम था उसमें क्या अफेक्ट पड़ा और जो लोग आते थे उनको आपने कैसे टीट किया डाक्टर रियेस औरोडा जी जो एक प्रेक्टिशनर है इनको ब अर्जे जो आपने जो प्रोल माईया लोग कांदे वीच और पेंडिंगी देंगे ज़िए लोक के दंद दुख दे सी जाओ कि प्रोलमा दे उस समय तुसे उनकिमें ट्रीट किता दे कि में तुसी प्रीकोशन लेया पसका जो करोना आया उस टैम तासी ओनलाइन सर्विस द सब्सक्राइब किती जारी सीगी ठीक होन सेकेंड टैम करोना फिर दुबारा पीकते आ रहे हैं इंदे वास्ते सरकारवलों वैक्सिन भी त्यार कीती गई है और जन्वरी दे पहले अफ्ते तक तक तगरीवन सारी हैं सरकारी डिस्पेंसरियां ते अवे लेवल हो जाएगी जद्दा जद्दा को ये दव वैसे कोरौना अब आगी रहना चाहिए इस्टैंस बना खेर रखनी चाहिए मास्क पेंदा चाहिए थोड़ी थोड़ी देर बार अपने हाथ वाश कर दे रहना चाहिए सब्सक्राइब जो होई पने वाड़ी मुटी अपनी मैडिसन दी हेलप कर देंदे हैं कदे भी जाके अपना उते पैड नी यूज कर दे ऑसी परसेंट लोग केमप लगां दे अपने क्ली दी अदवास दे अपने पेशन नो उत्फो बनाके अपने क्लीनिक दी बना ली पर मेरी एददी लगाना जा आरपीडी लगानी है बहुत काट रेट रेट होसकता कई वरी फ्री वी लगा देती है जान दिया बाक्कि ए एरिये स्लंप एरियां जैनलनू जादा जरूरत हुंदी है हाइँ-फाइ-एरिये चे लगान दा कोई फैदा नही है कॉन्मेट स्कूल च लगान दा को करके इननों स्लम पे रिये चे बाक्वी डॉक्टर अनों भी कैमप लगांदे रहना चाहिए था कोशिश करने ही जाए थे कि सरकारी स्कूल लादे वेच जड़े बच्चे ग्रीब करांदे ने उननों जाके उननों देखके उननों अवेर करना बहुत ज्यादा जरूरी है समा सेवा भी करते हैं कि उसी चांदे था नों ठाई नो तीसा लोगे ने प्रेक्टिस करते हैं तुसी एथे बहुत बड़ा तुसी वह उस्पिटल बार भी मना सकते सिगे पर तुसी इस एरिये दी बैठके इते लोकां दे सेवा कर रहे हो एत वाड़ी ग्रेटनेस है ते तु करता क्योंकि बच्चे स्याने हो जाने ता भी वाइड कर दे यार टैम लगूगा दान साफ करेंगे क्योंकि एथे वरे थोन थोड़ा चानना पढ़ना चाहिए कि पेरिंट्स नुकी में त्यान रखना चाहिए कि बच्चे तकरीब नूडल बर्गर मंचूरियन खाके पॉपकॉर्न खान आले थे पीजा खान आले बच्चे ने दानता है नदे खराब होंगे क्योंकि जदो एक खांदे ने रादनू बच्चे आजकल मुबाइल दी खेड़ते विच रती गयारा गयारा बारा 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 वाई तक जाग दे रहें कोई यूटूब ते जादा होंदा ने दे मुझे अंदर फूड पॉड पालिटीकल रह जांद है दान दे साफ नहीं करते जहीं आपका चाप्ट केमप लगदे है कर दे टीचर दे देवी दो टेम दाब्रश बहुत जरूरी राद प्रश बहुत ज्यादा जरूरी है रादन जादो फूड पाल वाज पने दान्द कुछा करने है कारे लोग उसकी दाने यह लोग है कि नीक चवाना है का। इस वर दस्वी ओजड़ी अग चेंज आई है उधे नहीं की निक्सान हो रहे हैं पहला जड़ी साधी डाइट सी हाड़ डाइट सी जिवें दाने चब ले छोले खाले मकी दी रोटी खाली कनक खाली जा अपना बाजरे दाटा हो गया होने चीज़ जान नहीं मिल रही है आज नहीं पर बच्चा जिनको फोख लगी जाता डिदान के टूरते जा रहे हैं उनने की चिप्स दा पैकल ले रहाएं के कोल्ड रिंक ले लेनी है जिनने हजारा बमारियां ताडे दानता खराब होनी होने होर बमारियां कहीं हो जाना नि आज दे बच्चे अनु एस चीज़ पर बच्चे आनु इनना चीज़ जरूरत है नहीं बच्चे समझ रहे आज दे पहले गन्ना होंदा सी घंडेरियां होंदिया सी और ना लोग दान्दी अक्सेस हाई जोंदी सेगी ते उस्तों बाद यड़े किकर दातूंदी सेर्वी दसों कि में अपना फाइदा होंदा स कोई भी परसन बाइट करता ही अंदर दी इनफेक्शन बार आजन दी सेगी किकर देनाल बार आजनी जाने मदेदा तनल ओनता कैमिकल है गया होंद कैमिकल दी दोड़ देवेचे हजारा तरा दिया साधियां पेस्टा आगियां यह ने कुछ पेस्टा एने जडियां मैडिक सब्सक्राइब करते हैं पराणे बजर्गां सब्सक्राइब करना चाहिए कि जो बच्चे हैं उनको चवाने के लिए जैसे दाने हुए गंडेरियां होगी दातन होगी आजकल वो करते हैं वो करते थे पहले आप में जैसे आप खाना खाते हो एक बाइट ली उसको बती वार चबाना उसके अंदर सलाइवा है और रस निकलेगा तो पेट में जाएगा इसी इसाफ से हम तंदरुस्त रहेंगे आज के वक्त में बाइट मूमें डालते हैं नजरुन की टीवी पे होती है यह के चैनल लाजिए पाइगा खाना खांगा रहे होते हैं खाना खाते हुए भी यह लोग बाइट निक चूड़ते हैं यह जब से मोबाइट लाया फैदा तो हुआ इया है पर उसके नुकसान भी बहुत ज़्यादा एै चाह Musi का बस्तियों यह को ब्ते हैं किसी से बात पहले मैं इस का बिल्कुल जोजनी करना चाहिए नाग्ड़ साभ ने जाई का बकी जो एक्सेसाई है नाटों की घंडेरियों से हो गई अपने जो दाने वगए चबाते थे चली वगए रखाते थे उससे एक्सेसाई होती थे लेकिन आज कि जितना जंक पूर ब्रेड बगए रहा में जो बगएरा हैं जाई नूडल्स बगएरा हैं तो आप देखी सकते हैं पास्ता बगएरा हैं उनमें क्या चीज़ होती है कुछ नहीं अंदर रखा दान्तों को चुवाई भी नहीं पूंदर चला जाता है तो उसके साथ कोल्डरिंग सभी लोग लेते हैं तो डर्स अब ये ए बाइट करता हैं वहाँ नीचे निशान बनने चलू हो जाते हैं जैसे जैसे उसके निशान बनेगे उस डैंचर को उतना उतना रिमूव किया जाता है महीने 15 दिन के अंदर सैट हो जाता है कुछ पेसेंट है जो इस चीज़ को हाफता 15 दिन वेट नहीं कर पाते इसली वो मेरे सेट होने वाले कोई लगता है ये माल उका देखंगा चालू करते हैं अब परने का घब मोद दुख ने लगया जो अक्सर प्रोल्म जो देखने को मिलती को तो लेकिन कुछ लोग के ज्यादा पैसे लेके कहते हैं कि हमने बहुत बढ़ीया लगा दिया उसके बारे बताओ तो यह जैसे होता है यह लग लग को आल्टी भी होती हैं होती है है मटीरियल होता है अपना फलेक्सिवल लाते हैं सौफ्ट मटीरियल लाता है आता सब कुछ है अगर इस चीज में मालोग ग्रीप पेशेंट आ गया दानत लगवाने वो कहता मैं पंदरा जा बीस हजार नहीं खर्च सकता तो इसका मतलब वो डैंचर नहीं लगवाएगा डै लग जाता है बढ़िया होता वह भी कि चबाने के लिए टाइम देना पड़ता है उसको डिजस्ट करना पड़ता है यह नहीं कि आपने ज़्यादा पैसे खर्च करके बढ़िया डैंचर लगा लिया तो जाके मुह में अपने अब दाना तो चबाएगा नहीं खाना अगर म पाहर निकालती है इसलिए उसको सैटिंग होने में टाइम लगता है तो डाइट सब आप क्या जाओगे आज के पेरेंट्स को बच्चों को समाज को क्योंकि आप समाज सेवक हैं जहां से ज्यादा टाइम आप लोगों की सेवा में लगाते हैं कभी आपको कैम के लियों के क है तो आप तो देजे दुकान अपना उफ्मिस बंद करके चले जाता है अपने जो कलिनीका बंद करके चले जाते हो लोगों ने बहुत स्वेसे क्लिन 혼ल बड़े बुना लेकिन जो काम करने वाले टेक्नीश नहीं है जो डेंटल टेक्नीश नहीं है-इख तो आपको सबसे दिये डाक्टर अरिये सरोडा जी आज का वक्त बहुत फास्ट है बच्चे छोड़ो बच्चों के माबाप के पास भी टैम नहीं है उनको बोलो खाना दो मिट लगेंगे मैगी बना के दे देते हैं पहले हमारे टैम में ऐसा नहीं सा दलिया मिल जाता था जैसे वेसन का हलवा बना देते थे कई एटमें थी जो हमारी बाड़ी को भी अनरजी देती थी आज वक्त नहीं है माबाप के पास आनलाइन काल करो स्वीगी से मगालो ये खालो ये चीजे माबाप को भी सोचनी चाहिए अगर मेरा बच्चा कमजूर है बेमारी आगी तो बच्चे का भी कोई पैदा नहीं है अगर बच्चा पैदा हुआ है तो उसकी तन्bil cela दो के क्याल भी माबाप ने ही लखना बच्चे को कोशिच करे कि अपनी मावां अपने हाथ से बना के लिए आज़कल हर घर पे तो कामबाली है ना जानने उसके बनाने में खाने में कहां कहां हास लगा है य माँ से पूछता भी नहीं है मैंने और्डर कर दिया ममा खाना आ गया दो मिट लगते बार स्वीगी वाला आ जाता है आज तो बिमारी प्रोसी जा रही है तो यह थे डाक्टर रोड़ा जी जिन्होंने मैं बताया कि दांतों की सुरक्षा कैसे करना जी यह बच्चे जो खाते धन्यवाद है उसका हमारी से पे क्या आसर पढ़ता है और डाक्टर रोड़ा जी मैं तुमें आपका बहुत भूद धन्यवाद करना जाता हूँ कि आपने हमको समय दे हैं लोगों को बताया कि दांतों में कैसे कोई ब्मारी लगते है और कैसे जो हम पहले खाना खाते थे खाते थे, गन्य की घंडेरियां खाते थे, दाने खाते थे, छोले खाते थे, मक्की खाते थे, और आज कल जो जंक पूड़ आए गया, पास्ता हो गया, बर्गर हो गया, निउडल्स हो गया, वो हमारे लिए बिलकुल हानी का रखें, तो डाक्टर सब आपका बहुत बहुत तेंक्यो जी, टूड़े चैनल देखना ले आदा भी तो अड़ा भी स्थेंक्यो जी